हलो मैं टेस्टिंग, हलो, हलो, हलो यूटूब दिस तुबर मग्राज और वेल्टम तो मैं चैनल साहिगर बाबा आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप 112 रोपय में ओनलाइन पैन कार्ड को बना सकते हैं वो भी सिर्फ और सिर्फ आधार कार्ड की मुदस से ना तो यहां पर आपको कोई मार्क सीट लगेगी और ना ही कोई फाल्टू डाकुमेंट ना ही फोटोस और ना ही कोई सिगनेचर यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ आपको आधार कार्ट की रिक्वार्मेंट होगी पैन कार्ट को बनाने के लिए तो अगर आप यह पूरी प्रोसेस जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को देखते रही है फ्रैंक वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप से रिकष्ट करता हूँ कि यदि आपने अभी तरह हमारे चैनल साईगर राव को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पलीज इस रेट बटन पर क्लिक कर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करक्ते हैं सबसे पहले हम बात करेंगे requirement की तो जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि यहाँ पर आपको सर्फ आधार कार्ट की requirement होगी बट आपके आधार कार्ट से आपका mobile number registered होना चाहिए प्रोसेस में आपके mobile number पर एक one time password send किया जाता है verification के लिए इसके लाबह यहाँ पर और कोई requirement नहीं है अब हम देखते है next step सबसे पहले आपको अपने browser पर जाना है और यहाँ पर आपको type करना है online pen application अब यहाँ से आपको online services.nsdl की site को open करना है यहाँ पर आप देख सकते है online pen application का form open हो चुका है सबसे पहले यहाँ पर option है application type यहाँ से आपको first option को select करना है then next option है category सो यहाँ से आप individualemer car रहें यदि आप किसी company खर्रुस्ट केलिए बनबाना चाहते हैं तो आप company है trust को select करें बट मैं इसए斑 इंडिक्ल obsolet कर रहा हूं इसके बाद यहां पर आपको टाइटिल देना है तो यहां पर मैं स्री स्लेक्ट कर रहा हूं अब इसके बाद यहां पर ऑप्शन है लास्ट नीम का यहां पर आप दिसके हैं फस्ट नीम और यहां पस लास्ट नीम तो मैं पना लास्ट नीम टाइप कर रहा हूं तेन फस्ट इसके बाद मिडल निम इसके बाद डेट ऑप बर्थ देन इमेल आईडी जैन मोगाइल नमबर इसके बाद आपको एक कैप्चा कोट फिल करना है सिंप्ली आप इसे स्क्रॉल करें देन समबट यहां पर आप देख सकते हैं आपको एक टोकन नमबर मिला है और यहां पर आप देख सकते हैं अपना टोकन नमबर यह आपको टोकन नमबर है इसको आपको नूट टरके रखना है वेकोज जब आप Payn Card के फॉर्म को फुर करते हैं सो वहाँ पर साइसन उस्तार चार्ट हो जाता है उस साइसन चार्ट के अंदर आपको फॉर्म को फॉर्म करना होता है थो आपकी पूरी मेहनत है अपनी जो पूरा टाइप किया है वह आपको फिर से टाइप करना पड़ता है इसलिए आप टोकन नंबर को सेप करके रखें ताकि टाइम आउट होने के बाद भी आप फॉर्म को चंटीणी कर सके हैं तो फ्रेंड टोकन नमबर को सीप करने के बाद आपको continue with pen application form पर क्लिक करना है तो यहां पर आप देख सकते हैं आपका जो form है वो five step में complete होगा सबसे पहले आपके सामने तीन आप्सान आ रहे हैं यहां पर आप देख सकते हैं forward application document physically मतलब आपको physically submit करने होंगा अपने document को इसके बाद second option है submit scan images मतलब आपको अपने scanner से अपनी document को scan करना है then a site पर upload करना है और इसके बाद third option है submit digitally through ekyc so यहां से आपको फर्स्ट वाले option को select करना है इसमें आपको कोई document कोई photos कोई requirement नहीं इसके बाद आप से scroll करें अब इसके बाद यहां पर आपको इन अदार का number type करना है so यहां पर मैंने अधार number type किया इसके बाद simply आप ऐसे scrawl करें r अब यहांपर सबसे पहले आपको आपना title select करना है sotico a aus maskedarch लृट्यक्ट है और यहां पर आप देख सकते हैं registration number so यहां पर हम ekyc की थूप pencard के लिए apply कर रहे हैं यहां पर registration number closed इसके बाद आप इसे scroll करें इसके बाद यहां पर आपको अपने parent की information को डालना है father's name mother's name details को डालने के बाद simply आप next पर click करें अब इसके बाद second step so यहां पर सबसे पहले option है source of income so यहां पर आप अपनी income को डाल सकते हैं बट यहां पर मैं no income को select कर रहा हूं इसके बाद next option है address का so यहां पर आपको अपने address की information को step by step fill करना है then इसके बाद आपको telephone number और email ID की detail को submit करना है so सबसे पहले यहां से मैं isd code को select कर रहा हूं प्लस 91 इसके बाद आपको अपना telephone number type करना है then email ID और इस information को fill करने के बाद आपको next button पर click करना है इसके बाद next option है area code, AO type, range code और AO number यदि आपको अपने AO code की जानकारी नहीं है तो आप second वाली step को follow कर अपने AO code को निकाल सकते हैं जैसे कि आप यहां पर देख सकते हैं for help on AO codes select from the following simply आप इसे scroll करें और यहां से आपको Indian citizens को select करना है इसके बाद next option है state so यहां से आपको अपनी state को select करना है इसके बाद next option है city so यहां से आप अपनी city को select करने अब यहां पर आप देख सकते हैं आपके समने बहुत सारे वाट की information आ गई आप आप अपने वाट की location के साब से अपने area को find कर सकते हैं जैसे आप यहां पर देख सकते हैं जाब बाहर गंज यह मेरे area की location है तो simply मैं से select कर रहा हूं और अब आप देख सकते हैं यहां पर आपके area code automatic फिल हो चुके हैं इसके वाद simply आपको next पर click करना है अब यहां पर हम आधार कार्ट की सुरूफ pen card के लिए apply कर रहे हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं identity proof के स्तारे option closed है because यहां पर आपकी जो information है वो सीधा आधार कार्ट से ली जाएगी यहां पर photos, signature, आपका address सारी information आधार कार्ट से ली जाएगी simply आप से scroll करें इसके बाद एक declaration form है simply यहां से आपको अपने name को confirm करना है इसके बाद next places जहां से आप pen card के लिए apply कर रहे हैं उस place का नाम then date और simply submit पर click करना है अब यहां से आपको अपने application को एक बार verify करना है तो सबसे पहले यहां पर आधार number इसके बाद full name इसके बाद detail of parents contact information तो यहां पर सारी information को check करने के बाद simply आपको proceed पर click करना है अब यहां पर आपके सामने moats of payment यहां पर आपके सामने दो option है simply यहां से आपको second वाले option को select करना है इसे scroll करें और यहां पर आप देख सकते हैं आपको जो total amount pay करना है हो है 112 रुपए simply आप इसे scroll करना है यहां से आपको इनकी transaction condition को agree करना है then proceed to payment अब यहां पर आपके सामने transaction ID है आपको इस transaction ID को copy करना है पहले इसके बाद आपको pay confirm पर click करना है अब यहां पर आपको सामने बहुत सारे option payment के लिए credit card debit card net banking so simply यहां से आपको अपने payment को confirm करना है और payment के बाद आपको एक ID दी जाएगी उस ID को आपको note करना है जिससे आप अपने payment card की information को track कर सकते हैं कि अभी आपका pen card कहां पास है कब तक आपके पास आएगा maximum जो time लगता है pen card के लिए वो 10 से 15 दिन होता है बट यह address क्यों पर depend करता है क्योंकि pen card हमीं साब पोस्ट की थुरू आता है तो फ्रण यही है pen card आवराने की normal सी process so viewers इस वीडियो में सिर्फ इतना ही यभी आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो प्लीज लाइक करें share करें और comment करें thank you for watching my video